आज हम बनाएंगे सर्दियों की एक और बहुत ही स्पेशल, बहुत ही ख़ास रेसिपी जो है methi matar malai. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनके तैयार होती है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है इसको बनाना। तो हमने इसको एकदम कम मसालों के साथ आज इसको बना के तैयार किया है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बंच मेथी ली है, ये इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं इसको चॉपर में अच्छे से एकदम फाइनली चॉप कर लेती हूँ। आप इसको नाइफ़ से भी चॉप कर सकते हैं, बट मैंने इसको चॉपर में इस तरह से अच्छे से एकदम रफली चॉप कर लिया है। तो हमने मेथी को अच्छे से यहाँ पे इस तरह से एकदम देख सकते हैं आप, एकदम बारीक चॉप कर लिया है। और अब हम यहाँ पे मटर लेंगे, तो हम मैंने 1 कप मटर ली है यहाँ पे। इसको भी हम थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं। अगर आप फ्रोज़न मटर ले रहे हैं तो उसको हमें बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। मटर हमारी बॉईल हो चुकी है पाँच मिनट में। और अब हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई गर्म करेंगे। इसमें मैंने दो छोटे चम्मच ऑयल ऐड किया है। थोड़े से हम इसमें खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक हरी इलायची, चार से पाँच लौंग ऐड करेंगे और आठ से दस काली मिर्च ऐड की है बस, और हमें इसमें मसाले ऐड नहीं करने हैं। दो मीडियम साइज़ के Onion हमने इसमें ऐड कर दिए ऐसे चॉप करके। एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड किया है, छः से सात लहसुन की कलियां ऐड कर दी हैं। हैंडफुल ऑफ काजू ऐड करेंगे हम इसमें। दो ग्रीन चिली ऐड कर दी है। एक बार मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को अच्छे से। और अब यहाँ पे मैंने इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर भी ऐड कर दिए हैं। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे जिससे कि ये टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। अब हम इसको ढक के ना तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेते हैं, या जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक हम इसको कुक करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इस मसाले को ना थोड़ा सा ठंडा हो जाने देते हैं और फिर हम इसको मिक्सर जार में अच्छे से एकदम बारीक हमें इसको ग्राइंड करना है। तो ये मसाला हमारा ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके हम इसकी एकदम फाइन सी प्यूरी हमें बना के तैयार करनी है। तो यहाँ पे मैंने एकदम इसकी फ़ाइन सी प्यूरी बना के तैयार कर ली है। अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट प्रोसेस में। तो फिर से अब हम सेम कढ़ाई का यूज़ किया है मैंने। इसमें मैंने दो चम्मच देसी घी का ऐड किया है, आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और दो चम्मच हम ऑयल ऐड करेंगे जिससे घी जले नहीं। आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा ऐड किया है। पिंच ऑफ हींग ऐड करेंगे हम इसमें। थोड़ी थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चॉप गार्लिक ऐड किया है, इससे इसका टेस्ट ना और भी अच्छा आता है। थोड़ी सी हम हल्दी ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम मैंने यहाँ पे Kashmiri red chilli powder add किया है, जिससे हमारी सब्ज़ी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हमने अपनी चॉप्ड मेथी यहाँ पे ऐड कर दी है।
तो मेथी को ना हमें यहाँ पे तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पे एकदम ऐसे भूनना है, जिससे मेथी का जो कड़वापन होता है ना वो निकल जाए। तो ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। मेथी को हम यहाँ पे अच्छे से एकदम भूनेंगे तो इसमें जो भी पानी होगा वो भी जल जाएगा। तो तीन से चार मिनट हो गए, मेथी हमारी अच्छे से एकदम भून चुकी है। तो अब हमने अपनी जो प्योरे बना के रखी थी प्याज टमाटर वाली, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसके साथ पानी ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे हम एक बार सारी चीज़ों को अच्छे से। और अब हमें ना इसको ढक के कुक करना है, तो हम इसको चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे थोड़ा कुक कर लेते हैं। तो जब तक हमारी मसाले कुक हो रहे हैं, हम यहाँ पे मलाई ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दूध की मलाई ली है दो बड़े चम्मच। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसमें कुकिंग क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं और नहीं है तो आप दूध की मलाई भी इसमें ऐड कर सकते हैं, इससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ढक्कन हटाएंगे। तो ये हमारी सारी चीज़ें कुक हो चुकी हैं, पहले से भी थोड़ी सी कुक थी तो हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे पकाने की ज़रूरत नहीं है इनको। थोड़े से और हम यहाँ पे अब मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दिया है, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो बस, और हमें इसमें कोई भी मसाला अब ऐड नहीं करना है। मिक्स कर देंगे एक बार मसालों को अच्छे से। और अब हम यहाँ पे इसमें अपनी बॉइल्ड मटर ऐड कर देते हैं जो हमने बॉईल करके रखी है। इसको भी हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम मसालों में ये हमारी एकदम winterspecial वाली डिमांडिंग वाली सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। आज थोड़ा सा मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून के करीब इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो इसकी ग्रेवी हमें बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड नहीं रखनी है, थोड़ी सी थिक ग्रेवी ही हम इसकी बना के तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसमें आधा ग्लास के करीब पानी ऐड कर दिया है। तो बस हम इसमें और पानी ऐड नहीं करेंगे। और अब हम इसको ढक के इसमें अच्छा सा बॉयल आने देंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम रख के हम इसको तीन से चार मिनट अच्छा से इसमें बॉयल आ जाने देते हैं। तो ये देखिए सब्जी में हमारी एकदम अच्छा सा बॉयल आ चुका है। तो अब ये सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट बन के तैयार होने वाली है। तो यहाँ पे अब हमने जो अपनी क्रीम रखी है ना, दूध की मलाई को जो रखा है ना, उसको भी हम, हम इसी स्टेज में इसमें ऐड कर देंगे। तो क्रीम ऐड करने के बाद हमें इसको बहुत ज़्यादा अब नहीं पकाना है। मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से और हम इसको ढक के बस एक मिनट के लिए और कुक करेंगे। बस अब हमें इसको और ज़्यादा कुक नहीं करना है। थोड़ा सा हम इसमें शुगर ऐड करेंगे एक हल्के से स्वीटनेस वाले टेस्ट के लिए। तो आधी चम्मच मैंने इसमें शुगर ऐड करके इसको ढक के बस एक से दो मिनट और कुक किया है। और अब ये हमारी सब्ज़ी एकदम बन के तैयार है। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर।
बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये सब्ज़ी बनी है, एकदम परफेक्ट ग्रेवी है इसकी। तो चलिए अब हम इसको फटाफट से सर्व कर लेंगे। ये हमारी winterspecial methi matar malai बनके तैयार है। आप इसको रोटी, पराठा, नान किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।